यह MSP Knowledge Encyclopedia है और आज हम लोग शुरू करने जा रहे हैं फ्रेंच रवोलुशन पार्ट फोर डिड वुमेन हेवे रेवोलुशन शुरू करने जा रहा हूं सो जैसे कि हम लोगों ने देखा था कि 7000 men and women 14 July 1789 को पैरिस में गई थी और उन्होंने बेस्टेल किला जलाया था सो वुमेन्स ने बहुत पहले से ही बढ़ चड़कर इन्ही रेवोलुशन में भी पार्टिसिपेट किया और लोगों को रिफॉर्म भी करने में पार्टिसिपेट किया इससे क्या हुआ वुमेन ने हमेशा कई revolution में पाट लिया लेकिन जैसे फ्रेंच revolution खतम हो गया इसके बाद क्या हुआ उन्हें voting right नहीं दिये गए उन्हें ना तो voting right दिये गए ना ही वो minister बन सकती थी election के थो यानि उन्हें election भी लड़ने नहीं दिया जाता था सो इससे क्या हुआ उन लोगों के अंदर डिप्रेशन का भाव आ गया और सिर्फ नॉबिलेटी स्टेज की जो वुमेंस थी सिर्फ वही स्कूल जा सकती थी बाकि थर्ड स्टेट वालों के लिए कोई भी स्कूल का टेंशन नहीं था थर्ड क्लास वालों को काम करना पड़ता था अपने रोजगार के लिए और वो लग दिन रात काम ही से अपना रोजगार चलाती थी लेकिन उन्हें मैन के मुकाबले बहुत कम वेज दिया जाता था और उनकी सिर्फ और सिर्फ यहीं मांग थी कि उनको राइट टू वोट दिया जाए लेकिन उन्हें नहीं दिया गया लेकिन जैसे ही Constitution बना वुमेंस को थोड़ी बर्याता दे दी गई क्योंकि वुमेंस के लिए फिर स्कूल खुलवाये जाने लगे और उन्हें पढ़ने का हग दे दिया गया उनकी मर्जी से ही मैरेज की प्रथा चल गई और डि वाली सरकार आई तो उन्होंने देखा कि वुमेंस हो सकता है आगे चल कर हम लोगों के खिलाफ वीद्रोह करते यह हो सकता है कि वो लोग Right to Vote मांगते मांगते हमारी सरकार को ही गिरा दे इसी वजह से उन्होंने ये इलीगल कर दिया उन्होंने एक नया लौ बनाया कि अब जो भी वुमेन अगर कोई भी क्लब बनाएंगी या फिर एक साथ जुटेंगे तो उनको मरवा दिया जाएगा कई वुमेंस जो क्लब के लीडर थी ग्रूप्स के लीडर थी उनको मरवा दिया गया और क्लब्स बनाना इलीगल हो गया उस समय ऐसे कुछ 40 क्लब बने हुए थे वुमेंस के लेकिन वुमेंस ने फिर भी हाल नहीं मानी और वो लोग राइट टू वोट के लिए लड़ते रहें और शांती प्रदर्शन हुआ कई मुवमेंट निकाले गये और आखिर में बहुत सालों बाद लगभग 200 सालों बाद फ्रांस में राइट टू वोट आ गया राइट वोट कब आया 1946 में सोचिए ये 1789 का समय है और 1789 से 1946 ये बहुत लंबा वक्त हो जाता है करीब दो साल तक उन्होंने अपने राइट वोट के लिए स्ट्रगल किया इसके बाद देखते हैं अबॉलेशन ऑफ स्लेवरी तो खुलामों की ट्रेडिंग करना उसे राइंगल बनते थे जिसमें काम करती थी यूरोप अफ्रीका और अमेरिका सो अफ्रीका से जो स्लेव्स थे उन्हें एकठा करके शिप्स में भरा जाता था और उसे यूरोप में भेजा जाता था और अमेरिका भेजा जाता था सो ये टोटल एक ट्राइंगल बन जाता था और यहीं से ही ships के थ्रू slaves को इधर उधर ले जाया जाता था इसी कोई कहा जाता है triangular slave trade तो जब Robesphere की सरकार आई तो उन्होंने देखा कि ये तो गलत है इसी वज़े से उन्होंने क्या किया इसको abolish करने की सोची लेकिन उनके सामने एक और खत्रा था अगर वो लोग slavery को खतम कर देंगे तो big business man और big जो merchants हैं उनका क्या होगा क्यूंकि वो लोग तो सिफ slavery पे dependent रहते थे rain of terror वाली सरकार ने slavery को बंद कर दिया और यही poster लगाया गया देखिए कैसे slaves को कपड़े दिये जा रहे हैं इसे बज़े से 1794 में यह बंद हो गया और सभी slaves को छोड़ दिया गया लेकिन बाद में नेपोलियन के आने के बाद यह फिर से इंट्रोडियूस हो गया नेपोलियन ने slavery को और जादा प्रमूट किया और slavery को बढ़ाया और कुल मिला के 1848 में slavery पूरी तरीके से खतम हो गई और अंत हो गया slavery का अब इसके बाद हम लोग को देखना है इसके बाद सिर्फ एक और पॉइंट बचा हुआ है कंक्लूजन आखरी वाला पार्ट बहुत इंपोर्टेंट पार्ट है वह रिवीजन पार्ट है जिसमें मैं आपको एक टिप बताऊंगा कि हम लोगों ने जो जो याद रखा है जो जो पढ़ा है वो सब आप कैसे याद करें कैसे फ्रेंच रेवलुशन में अच्छे मार्क्स लाएं थैंक्स फॉर वाच्चिंग